Hello student, welcome to video lecture of class 10th A. Myself Abhishek Srivastava. I will teach you mathematics. Your first chapter is real number that is वास्तविक संख्याएँ। ये आपका दूसरा लेक्चर है चैप्टर फर्स्ट का। पहले लेक्चर में हम लोग यूक्लिड विभाजन प्रमेयिका के बारे में पढ़े थे। यूक्लिड विभाजन प्रमेयिका क्या होता है? यह एक ऐसा फॉर्मेट है जिसका यूज़ करके हम लोग संख्याओं के बीच एचसीएफ ज्ञात करते हैं। एचसीएफ ज्ञात करने के लिए हम लोग इस प्रमेयिका का यूज़ करते हैं। इस प्रमेयिका का फॉर्मेट है A equal to B Q plus R तथा एक कंडीशन है इसके अंदर zero less than equal to R less than B. पिछले कक्षाओं में हम लोग इसका यूज़ करके एचसीएफ निकालना सीखे थे। आज के क्लास में हम लोग इस कंडीशन का भी यूज़ करेंगे। आइए हम लोग इसके यूक्लिड विभाजन प्रमेयिका के अनुप्रयोग के से रिलेटेड कुछ क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। नाउ आपका पहला क्वेश्चन है, दर्शाइए कि एक धनात्मक विषम पूर्णांक फोर क्यू प्लस वन या फोर क्यू प्लस थ्री के रूप का होता है, जहां क्यू एक पूर्णांक है। ये आपका क्वेश्चन है। इस क्वेश्चन को प्रूफ करने के लिए हम लोग सबसे पहले अपने मन से कोई एक धनात्मक विषम पूर्णांक मानेंगे। आइए देखते हैं। माना ए कोई धनात्मक विषम पूर्णांक है। हम यहाँ पे धनात्मक विषम पूर्णांक के लिए सिद्ध करना है, इसलिए हम लोग ए को कोई धनात्मक विषम पूर्णांक मानेंगे। तथा यहाँ b इक्वल टू फोर, हमने b इक्वल टू फोर क्यों लिया है, यहाँ फॉर्मेट आप देख लीजिए, फोर क्यू प्लस वन या फोर क्यू प्लस थ्री के रूप का हमें दिखाना है और इसे कंपेयर करने पे हमें b की वैल्यू क्या दिख रही है, फोर। तो हम लोग b की वैल्यू क्या लिए हैं, फोर। अतः यूक्लिड विभाजन प्रमेयिका का प्रयोग करने पे यूक्लिड विभाजन प्रमेयिका आपका a equal to B Q plus R है, उसी का यूज़ करेंगे हम लोग। A equal to four Q plus R, B की जगह फोर रख देंगे and zero less than equal to R less than four. इस कंडीशन से क्या रिजल्ट मिलता है, देखिए इसका मतलब है जीरो से बड़ा तथा जीरो के बराबर और आर की वैल्यू चार से छोटा। तो एक पूर्णांक के लिए हम लोग इसको वेरीफाई करेंगे, जीरो से बड़ा, जीरो से बड़ा एक दो तीन और जीरो के बराबर भी तथा चार से छोटा यानी तीन तक। तो आर की वैल्यू हमें क्या मिली, जीरो के बराबर तथा बड़ा जीरो एक दो तीन और चार से छोटा तीन, यहाँ पे हमें चार वैल्यू मिली। इन्हीं चार आर की वैल्यू के लिए हम लोग इसको दिखाएंगे। आइए आर इक्वल टू जीरो पर पहले हम लोग इस कंडीशन को लेंगे, आर इक्वल टू जीरो पे, या इसमें जहाँ जहाँ आर है वहाँ वहाँ क्या रख देंगे, zero. A equal to four Q plus zero and four Q plus zero means four Q. Now अब आर इक्वल टू वन पर A equal to four Q, R की जगह वन रख देंगे, four Q plus one. Now R equal to two पर A equal to four Q plus two और लास्ट में आर इक्वल टू थ्री पर A equal to four Q plus three. ये आपका फोर कंडीशन यूज़ करके हमारा ये फॉर्मेट आया हुआ है। अब इसको हम लोग वेरीफाई करते हैं।
चार एक सम संख्या है, क्यू आपका कोई एक पूर्णांक है जो कि सम या विषम कुछ भी हो सकता है। सम संख्या का एक पूर्णांक से मल्टीप्लाई करने पे हमेशा हमें क्या मिलता है? सम संख्या। तो फोर क्यू आपका क्या हो गया? सम संख्या। ये आपका अभी हम लोग ऊपर देखें सम संख्या है, सम संख्या में एक विषम संख्या जोड़ने पे रिजल्ट हमें क्या मिलता है? विषम संख्या। थर्ड वन, ये आपका सम संख्या अभी हम लोग ऊपर देखें सम संख्या में सम संख्या जोड़ने पर हमें क्या मिलेगा? सम संख्या। और ये सम संख्या में थ्री एक विषम संख्या है, सम संख्या और विषम संख्या जोड़ने पर हमें क्या मिला? विषम संख्या। तो ये जो चार रिजल्ट हमें मिला हुआ है इसमें दो सम संख्या का रूप है और दो विषम संख्या का रूप है। तो हम उपरोक्त से स्पष्ट है विषम संख्या का जो फॉर्मेट होगा वो इस फॉर्म का होगा फोर क्यू प्लस वन और फोर क्यू प्लस थ्री का। अतः उपरोक्त से स्पष्ट है कोई भी धनात्मक विषम पूर्णांक फोर क्यू प्लस वन तथा फोर क्यू प्लस थ्री के रूप का होता है। ये हमारा क्वेश्चन का प्रूफ है। इसी तरह यूज़ करके हम लोग कुछ और क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, दर्शाइए कि कोई भी धनात्मक विषम पूर्णांक सिक्स क्यू प्लस वन या सिक्स क्यू प्लस थ्री या सिक्स क्यू प्लस फाइव के रूप का होता है जहाँ क्यू कोई पूर्णांक है। ये क्वेश्चन सेम प्रीवियस क्वेश्चन की तरह है, बस फॉर्मेट थोड़ा सा बदला हुआ है। फिर हमें धनात्मक विषम पूर्णांक के लिए प्रूफ करना है तो हम लोग यहाँ पर ए कोई धनात्मक विषम पूर्णांक मानेंगे तथा b equal to six, क्यों बी इक्वल टू सिक्स है? हम लोग a equal to b q plus r से जब तुलना करेंगे तो यहाँ पर बी की वैल्यू क्या दिख रही है? सिक्स। अतः यूक्लिड विभाजन प्रमेयिका द्वारा a equal to b q plus r, b की जगह सिक्स रख दिए and zero less than equal to r less than six. अब यहाँ पे इस कंडीशन से हम लोग आर की वैल्यू निकालेंगे, जीरो के बराबर तथा जीरो से बड़ा पूर्णांक वैल्यू लेना है और छः से छोटा। तो जीरो के बराबर तथा जीरो से बड़ा जीरो एक दो तीन चार पाँच, क्यों पाँच से हम लोग रुक गए? क्योंकि छः से छोटा पूर्णांक पाँच है। तो यहाँ पर हमें कितनी वैल्यू are की दिख रही है? सिक्स। अब इन सिक्स के लिए हम लोग इसको सिद्ध करेंगे। चलिए इसमें दर्शाने के लिए पहले आर की जगह हम लोग क्या रखेंगे? Zero. R equal to zero पे a equal to six q plus zero, तो आंसर क्या मिला? Six q. R equal to one पर a equal to six q plus one, r equal to two पर a equal to six q plus two. बारी बारी से आर की वैल्यू हम लोग यहाँ पे पुट करते चलेंगे। आर इक्वल टू थ्री पर a equal to six q plus three, r equal to four पर a equal to six q plus four, r equal to five पर a equal to six q plus five. ये हमारा सिक्स फॉर्मेट बना। अब इस फॉर्मेट को हम लोग वेरीफाई करेंगे। सिक्स आपका सम संख्या, क्यू आपका कोई भी पूर्णांक है, सम संख्या में किसी भी पूर्णांक से गुणा करने पर हमें क्या मिलेगा? सम संख्या। अतः सिक्स क्यू क्या है आपका? सम संख्या। सिक्स क्यू सम संख्या है, सम संख्या में एक वन विषम संख्या जोड़ने पर रिजल्ट हमें क्या मिलेगा? विषम संख्या। तो ये आपका क्या हो गया? विषम संख्या। सम संख्या में दो एक सम संख्या है, सम संख्या और सम संख्या जोड़ने पर सम संख्या।
सम संख्या में विषम संख्या जोड़ने पे विषम संख्या, सम संख्या में सम संख्या जोड़ने पर पुनः विषम, सॉरी सम संख्या, और सिक्स क्यूब प्लस फाइव सम संख्या में विषम संख्या जोड़ने पे विषम संख्या। ये छः शर्त दिखाने के लिए हमें जो ये फॉर्मेट मिला है, इसमें ध्यान से देखिए, सिक्स क्यू सम, सिक्स क्यू प्लस टू सम और सिक्स क्यू प्लस फोर सम, ये तीन जो फॉर्मेट है ये हमें सम संख्या को दिखाते हैं। और विषम संख्या वाले फॉर्मेट हैं six Q plus one, six Q plus three और सिक्स क्यू प्लस फाइव। ये तीन जो विषम संख्या के हैं, अतः हमें प्रूफ करना है कोई भी धनात्मक विषम पूर्णांक six Q plus one, six Q plus three, six Q plus five के रूप का होगा और वो हमें यहाँ से क्लियर है। सिक्स क्यू प्लस वन विषम, सिक्स क्यू प्लस थ्री विषम और सिक्स क्यू प्लस फाइव विषम। उपरोक्त से स्पष्ट है कोई भी धनात्मक विषम पूर्णांक six Q plus one, six Q plus three या सिक्स क्यू प्लस फाइव के रूप का होगा। इस तरह से हम लोग इस टाइप के क्वेश्चन को हल करेंगे। आपका होमवर्क है यूक्लिड विभाजन प्रमेयिका का प्रयोग करके दर्शाइए कि किसी धनात्मक पूर्णांक का वर्ग किसी पूर्णांक m के लिए थ्री एम या थ्री एम के रूप का होता है। इस होमवर्क को आप सेम इसी तरह सॉल्व करेंगे। पहले कंडीशन दिखाने के बाद आर की वैल्यू निकाल लेंगे और आर के एक एक वैल्यू के लिए जो ए की वैल्यू आएगी उसको एक और स्टेप आगे जाके यहाँ पर a equal to six Q आ गया है। इस टाइप के क्वेश्चन को हम लोग एक स्टेप आगे जाके ए की जगह ए स्क्वायर करके भी सॉल्व करेंगे, फिर उसको फॉर्मेट को हम लोग थ्री एम और थ्री एम प्लस वन के रूप में दर्शाएंगे। आज के लेक्चर का यूज़ करके ये क्वेश्चन एकदम सावधानी से आपको करना है और ये सारे होमवर्क आपका चेक होगा जब स्कूल आपका रीओपन होगा। Thank you.